लोकसभा चुनाव के नतीजों का बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। हालांकि इसके पहले आए एग्जिट पोल कांग्रेस के लिए निराशाजनक रहे, लेकिन कांग्रेस पार्टी निराश नहीं है और दावा कर रही है कि जो असली परिणाम आएंगे वो एग्जिट पोल के विपरीत होंगे और उसे मिलेगा बहुमत। किस तरीके का माहौल और तैयारी कांग्रेस के मुख्यालय में है, दिखाने की आपको कोशिश करते हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, दिल्ली, नई दिल्ली में अकबर रोड पर स्थित 24 नंबर बंगला, जिसे 24 अकबर रोड कहते हैं, कांग्रेस का मुख्यालय ये है। वहां इस तरीके से कुछ कल की तैयारी, 4 जून की तैयारी नजर आ रही है। ये पंडाल लगाया गया है और हालांकि ये जो तैयारी है, ये इसे हम जश्न की तैयारी न कहें तो बेहतर है। ये दरअसल चूंकि भीषण गर्मी पड़ रही है और बड़ी संख्या में मीडिया कर्मी कांग्रेस मुख्यालय में मौजूद रहेंगे, पार्टी के प्रवक्ता मौजूद रहेंगे जो सुबह से ही टीवी डिबेट में भाग लेंगे, उन सब के लिए ये तैयारी की गई है ताकि गर्मी से बचाव हो सके। हालांकि कांग्रेस अपनी तरफ से ये दावा कर रही है कि उसे उसकी अगुवाई में INDIA गठबंधन को दो सौ पंचानवे सीटें आएंगी और लेकिन इस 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 दावे के मद्देनजर जो जश्न की तैयारियां होनी चाहिए वो कांग्रेस दफ्तर में नजर नहीं आ रही हैं। अगर उस तरीके की तस्वीर होती तो ये कांग्रेस मुख्यालय के मैदान में ये जो मंच बना हुआ है, पंडाल की तैयारियां इस मंच के आसपास नजर आती। हालांकि देखना पड़ेगा, अगर एग्जिट पोल पलटे तो तैयारियां तो तुरंत ही हो जाएंगी, वो जश्न मनाने में समय नहीं लगेगा। लेकिन फिलहाल कांग्रेस मुख्यालय में कुछ कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं, उनके बीच किस तरीके का माहौल है, कैसा उत्साह है या निराश है, बात करने की कोशिश करते हैं। मेरे साथ फैसल चौधरी हैं, एक पहचान इनकी ये है और दूसरी पहचान है कि डुप्लीकेट राहुल गांधी के तौर पर भी जाने जाते हैं। फैसल, कितनी सीटें आपको मिलती हुई नजर आ रही है?
देखिए, दो सौ पचानवे प्लस आएंगी।
तो ये तो राहुल गांधी से हम सुन चुके हैं, खड़गे जी से भी सुन चुके हैं, आपको क्या लगता है?
अब जब राहुल गांधी जी के हम पीछे चल रहे तो हम उनकी बातें क्यों ना बोलेंगे। राहुल गांधी जी ने बोला कि दो सौ पचानवे प्लस आएंगी, खड़गे जी ने बोला दो सौ पचानवे प्लस आएंगी, मैं बोलता हूँ कि तीन सौ प्लस आएंगी।
अच्छा
जी, क्योंकि मेरा मानना है कि जब एग्जिट पोल के अंदर आपने देखा होगा कि राजस्थान के अंदर टोटल पच्चीस सीट हैं, लेकिन वहाँ bjp को तैंतीस सीट जीती हुई दिखा रहे हैं, तो यानी कि जितनी सीट है उससे भी आठ सीट ऊपर अगर bjp को जीती हुई दिखा रहे हैं तो क्या एग्जिट पोल रह गया? तो हमारा एग्जिट पोल के ऊपर कोई विश्वास नहीं है। हमारा विश्वास है कि कल कल वोट
तो लेकिन क्या दिल टूटा जब टीवी पे आप लोगों ने परसों शाम को देखा कि एग्जिट पोल, सारे एग्जिट पोल बता रहे हैं एनडीए 350 पार, दिल टूटा क्या?
ये भी तो कुछ भी
भाई दिल क्यों टूटेगा? हमने वो राजस्थान का रिजल्ट देख लिया, कश्मीर के अंदर bjp पार्टी सिर्फ दो सीटों पर चुनाव लड़ रही है, लेकिन वहां पर दिखाया है कि वो चार सीट जीत रही है। भाई दिल नहीं टूटा, हाँ तीन पर लड़ रही है, चार दिखा रहे जीते हुई, तो भाई हमारा दिल क्यों टूटेगा?
तीन तीन पे लड़ रही
दिल दिल नहीं टूटा है,
दिल तो दिल
हाँ
दिल तो और मजबूत हो गया है,
तो दिल तो दिल तो उनका टूटेगा जो
हाँ, आप आ रहा हूँ।
दिल तो और मजबूत हो गया है, क्योंकि हमें पता चल, चल चुका है कि एग्जिट पोल जो है ये फर्जी है।
अच्छा, तो कल कल की क्या तैयारी है?
कल की तैयारी जश्न की तैयारी होगी और एक एक कार्यकर्ता, एक एक देश का हर एक नागरिक कल खुश होगा, क्योंकि ये किसान मजदूरों की पार्टी है, आम आदमी की पार्टी है और इसमें ना तो कोई बड़े उद्योगपति हैं और ना ही कोई बड़े बड़े लोग हैं।
ठीक है पाजी, आप कहाँ से आए हो, क्या है ये आपके हाथ में?
पटियाला पंजाब से।
ये क्या है?
ये मोहब्बत की दुकान, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान। हम दावा क्यों ठोक रहे हैं भी दो सौ पचानवे से ज्यादा क्यों आएगी?
ये आप लेकर क्यों चल रहे हैं? ये क्या राहुल गांधी को गिफ्ट करने के लिए आप आए हैं?
ये हाँ, कल गिफ्ट भी करना है, उनके पगड़ी भी बांधनी है हमने कल को।
तो अच्छा, आप ये सोच कर आए हैं कि कल नतीजे आएंगे, अच्छे आएंगे और फिर आप राहुल गांधी को ये पहनाएंगे?
पहनाएंगे, क्योंकि हमने बेरोजगारी और महंगाई, सैनिकों को मतलब चार साल में रिटायर कर देना, ये जो तमाम मुद्दे हैं उस पे चुनाव लड़ा है और जनता वर्सेज एनडीए का चुनाव था। जीत हमारी पक्की है, चाहे जो मर्जी दिखाएं।
इतना भरोसा किस बात का? एग्जिट पोल तो कुछ
भाई हम जीरो पे काम कर रहे हैं, चार हजार किलोमीटर पैदल चले हैं।
आप ये कह रहे हैं मोहब्बत की दुकान चल गई इस बार, और अगर नहीं चली तो?
हाँ चल गई बिल्कुल। नहीं चली क्यों नहीं भाई, ये देखो चली हुई है।
चलिए, आप कहाँ से आए?
मुरादाबाद।
हाँ जी, आप बताओ क्या आप क्या माहौल देख रहे हो?
पहली बात तो ये कि अगर भारतीय जनता पार्टी इतनी ज़्यादा कॉन्फिडेंट है कि वो जीत ही रही है तो उन्होंने अब तक जो है कई किलो लड्डू के जो ऑर्डर दे चुके होते हैं। अभी तक किसी भी हलवाई के पास लड्डू का कोई ऑर्डर आया नहीं है।
ये आपको हलवाइयों ने बत कितने हलवाइयों से
अरे मुझे पहले से बताते हैं ना मीडिया वाले, आप ही लोग तो जाते हैं, देखिए कितने कुंटल का लड्डू बन रहा है, आप ही लोग तो बताते हैं, अभी तक तो इस तरीके की कोई खबर नहीं आ रही है।
आप और आप लोगों ने कितने लड्डू का ऑर्डर दिया है?
हम लोगों ने तो लड्डू की छोड़ी, हम लोगों तो आपस में इतनी सारी मिठाई लेकर आए हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। कल आप यहाँ रहिएगा तो आप देखिएगा। दूसरी चीज़ ये है कि भारतीय जनता पार्टी केवल झूठ की पार्टी है। उन्होंने अब तक जिस तरीके से मीडिया को बरगलाते हुए जो पब्लिक को जो बेवकूफ़ बनाया है, उससे आप साफ जाहिर होता है। कल देखिए आप, कल का एग्जिट पोल बिल्कुल नहीं, कल का एग्जिट पोल बता रहा था कि उनको 400 पार मिल रहे हैं और आज एग्जिट पोल जो थोड़े थोड़े चेंज होने लगे हैं, पैंतीस चालीस पचास साठ सीटें उनकी धीरे जी कल बिल्कुल नतीजे।
आप लोग निराश नहीं है, नतीजे बिल्कुल चेंज हो जाएंगे, चलिए, उम्मीद है आप लोगों को। आप कहाँ से हैं?
हम गुड़गांव से।
आप गुड़गांव से आए। वहां पे राज बब्बर साहब का क्या हाल रहा?
बहुत अच्छा है, जीतेंगे, नाइन्टी परसेंट जीतेंगे।
अच्छा, जीतेंगे? अच्छा, आप बताओ कल।
हरियाणा में सभी जीतेगी, नाइन्टी परसेंट सीट आएगी हरियाणा में।
चलिए देखते हैं चार जून की क्या तैयारी कल की, क्या तैयारी है?
फुल तैयारी है यहाँ पे, हम आए जश्न करेंगे फुल सीट हमारी।
तो जश्न तो तब जब पहले जीतेंगे। काउंटिंग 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 के लिए क्या तैयारी है?
जीते, हम तो जीते पड़े हैं सर, हम तो जीते पड़े हैं।
काउंटिंग के लिए क्या खास तैयारी है?
काउंटिंग होगी कल यहाँ सुबह, काउंटिंग होगी कल सुबह ही, सुबह आएंगे, यहाँ आएंगे हम तो।
हा? आप लोग पहुंचेंगे काउंटिंग सेंटर पे? अच्छा, आप लोग यहाँ आएंगे।
कांग्रेस की होगी।
कांग्रेस की जीत होनी है। हाँ
देखिए, जीत हमारी होगी, कांग्रेस की होगी, बॉम्बे से।
आप मुंबई से आ गए?
यस,
किसी काम से आए हैं या ऐसे घूम? हाँ?
पार्टी से ही है।
अच्छा, कल क्या इंतजार कर रहे हैं आप लोग दिल्ली में?
हाँ जी। और देख, कल का इंतजार कर रहे हैं और जरूर कांग्रेस पार्टी आएगी। जो 400 के जो नारे लगाने वाले थे वो देखेंगे कल ये क्या हुआ।
प्रधानमंत्री कौन बनेंगे, किसको आप लोग चाहते हैं?
राहुल गांधी।
राहुल गांधी,
राहुल गांधी।
राहुल गांधी बनेंगे प्रधानमंत्री।
भक्तों के वाले हैं, मिर्ची भी लगने वाली है, राहुल गांधी जी, भक्तों के मिर्ची भी
राहुल गांधी, राहुल
मल्लिका मल्लिकार्जुन मल्लिकार्जुन खड़गे क्यों नहीं?
लगने वाली है।
देखिए, मैं आपको बताता हूँ बात, मैं इस बार इसका प्रश्न का उत्तर मैं देता हूँ आपको।
नहीं नहीं, राहुल गांधी।
देश की जितनी भी जनसंख्या है उसमें से जो कांग्रेस पार्टी को चाहने वाले हैं और उसके अंदर 90% जो लोग हैं वो सिर्फ राहुल गांधी को चाहते हैं।
बात तो सही है, बात तो सही है। अगर कांग्रेस को बहुमत मिला तो जाहिर सी बात है हर कांग्रेसी चाहेगा कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बने और जीत भी कहीं ना कहीं राहुल गांधी की मानी जाएगी, उनके नेतृत्व में भारत जोड़ो यात्रा आदि चले। लेकिन क्या ऐसा होगा, क्या आंकड़े आएंगे इस लायक कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बन सके? क्या INDIA गठबंधन की सरकार बनेगी? ये चार जून को ही स्पष्ट हो पाएगा। उसके पहले काउंटिंग की तारीख को लेकर के कांग्रेस ने बड़ी तैयारी की है। तो अंदर खाने सभी प्रत्याशियों के साथ मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी ने बैठक की, उन्हें निर्देश दिया कि काउंटिंग सेंटर के अंदर चौकन्ना रहना है, तमाम जो गतिविधियां हैं और सारे प्रावधान हैं उन पर नजर रखनी है और एग्जिट पोल से निराश नहीं होना है, आखिरी वोट की गिनती तक टिके रहना है। तो ये काउंटिंग सेंटर के अंदर की तैयारी है। देखना यही है कि क्या कांग्रेस बाजी मारती है। 2004 में जिस तरीके से प्रोजेक्शन था अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को एक बार और मौका मिलने जा रहा है, लेकिन हो गया कुछ और। सोनिया गांधी के नेतृत्व में जीत मिली कांग्रेस को, यूपीए की सरकार बनी। क्या उसी तरह से इस बार खड़गे और राहुल की जोड़ी चौंकाएगी? क्या INDIA गठबंधन की सरकार बनेगी? सब कुछ नतीजों में ही स्पष्ट होगा। और उसके पहले कांग्रेस दफ्तर में गहमा गहमी तो है ही, कार्यकर्ता देश भर से पहुंच रहे हैं और वो कह रहे हैं कि वो एग्जिट पोल से निराश नहीं है, नतीजे उनके पक्ष में आएंगे और थोड़ी बहुत तैयारी भी कांग्रेस दफ्तर में नजर आ रही है। देखना यही है कि क्या ये कांग्रेस के कार्यकर्ता कल चौबीस अकबर रोड स्थित कांग्रेस मुख्यालय में जश्न मना पाएंगे या फिर टीवी पर बैठकर बीजेपी दफ्तर में मन रहे जश्न को देखेंगे। कैमरा पर्सन मनीष उनियाल के साथ जैनेन्द्र, ABP NEWS, दिल्ली।